जैशी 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 मैं हूँ ऐसरो संद्य सकसरा, स्वागत करती हूँ आपकी यूट्टीब चैनल मालक्षी जोतिश अधात्मिंग में अब हम बात कर रहे हैं अपनी कुंडली की तो सबसे पहले बात करते हैं मेश राशी वालो की, मेश राशी वालो स्वास्त आपका वेवसाय अच्छा रहेगा, वेवाहिक जीवन भी अच्छा रहेगा, थोड़ा बत तनाप तो सभी की लाइफ में रहता है, तो उससे गवरान की जएत नहीं है, थोड़ा बत उतार चाड़ अच्छा है, आपके लिए शुब किया है, आपके लिए दो नमबर आपके लिए श रहेगा, वैयवैक जीवन भी आपका हछा रहेगा, कुल मिलागे, आपका टाइम अच्छा है, आपके लिए लग्री नमबर एक रहेगा और आपके लिए जो शुप रंग रहेगा, वह रहेगा, पीला या केसरी या, तो आपको क्या करना है, आपको किसी भी गरीब की मदद करेंगे उसको थोड़ा बहुत दान कर देंगे तो इससे आपका बजबूत रहेगा शुक्र अब हम बात करते हैं मितुनराशी वालों की मितुनराशी वालों आपका स्वस्त उत्तम रहेगा अच्छा रहेगा लेकिन दंसंपती के मामले में थोड़ा सा डाउन जाएगा उतार चड़ा आपके साथ परवार में थोड़ी बार खटर पटर हो सकती है लेकिन प्रिम सबंद वेवसाई और भाहिक जीवन आपका अच्छा बना हुआ है उसमें कोई दिक्कत नहीं है चोटे मुटे तनाव के साथ आपका जीवन चलेगा आपको क्या करना है थोड़ा स आठ नंबर इस समयल लकी बना हुआ है अब हम बात करते हैं नेक्स राशी वो है करक राशी करक राशी वालो आपका स्वास उत्तम नहीं है आप अंडाउन के साथ रहेगा और धन संबती में भी थोड़ी सी आपको दिक्कत आएगी परवार के साथ आपका सम्मद अच्छा नहीं होंगे बहुत ज़्यादा लेकिन वेवसाय अच्छा रहेगा जीवन भी बैलन्स रहेगा यानि कि आपका जीवन हंडर्ड और सेवन्टी यानि खड़े मिटे के साथ चलेगा तो क्या करना है आपको करक राशी वालो यहू और गोड जो है गाएं को खिलाना शुकर आपको निश्यत रूफ से लाप होगा तीन नंबर आपके लिए लग की रहेगा आधित्य हिर्देस्तोत का पार्ट करेंगे तो यह भी आपके लेए अच्छा रहेगा और लाल रंको आपको धारन करना चाहिए शिंग राशी की बात करेंगे हम तो सिंग राशी वालो आप दूसरों के विए से आप टेंशन में आएंगे और थोड़ा सा आपको ऊपर कॉंफिडेंस रहता है आतुशाद बहुत ज़ता है आप में तो थोड़ा सा द्यान रखेगा आपके लिए क्या अच्छा है आपके लिए एक नंबर शुब है लाल रंग आपको प्रयोग करना चा ओम सोमायनमा का जाब कीजे या उससे भी अच्छा है कि भावान शिव की पूजा अरातना कीजे निश्वीत रूप से इससे आपको लाब मिलेगा नेक्स नंबर पर आते हैं कन्यराशी की बात करेंगे कन्यराशी वालो आपको स्वाथ अच्छा है धन्सपति बनी भी है प बताओंगे कि नौ नंबर आपके लिए लखी रहेगा लाल रंक आपको प्रयोग करना चाहिए और आपको क्या करना चाहिए भगवान मंगल यानि की जो हमारे प्रभू है हर्मान जी उनका ध्यान पूजा पार्ट करेंगे निश्वीत रूप से आपके लिए अच्छा रह आपको तोड़ी बहुत दिक्कत आएगी और आपका वहाई जीवन भी तोड़ा सा डाउन होगा कुल मिलाके अपट डाउन के साथ आपका दिन चलेगा आपको क्या करना है करने राशी वालो तनाव को महसूस नहीं करना है और हलके जीवन को जीना है दो नंबर आपके कर लेते हैं उस फिर फिर किसी चीज के टैंशन नहीं रहती है अब हम बात करेंगे वर्शी?!" राशी क będę करने से पहले सोज समझे काम करो मिलाशी को है कैसी राशी है जिससे जो कभी किसी राशी से इंडर थी सब पे बड़ी दल्दी कंट्रोल कर लेती है ठीक है तो आपको क्या करना है आपको पाये के रुपे भगवान शिव के बारा नामों का जाब करना चाहिए लालरंग आपके लिए शुभ है और चार नंबर आपके लिए लखी रहेगा थोड़ा सा आपको वानी पे कंट्रोल करना चाहिए अब हम बात करते हैं धनुराशी वलो की तो धनुराशी वलो आपको स्वास अच्छा रहेगा उत्तम रहेगा धन संपत्ति आपके बस बनी रहेगी परिवार का सुक आपको मिलेगा प्रेम संबन थोड़ ज़र डाउन जाएंगे विवसाय आपका अच्छा रहेगा और वेवाई जीवन भी आपका खटा मिठा रहेगा बहुत अच्छा भी नहीं बहुत खड़ा भी नहीं ताल मिल से बरावा है तिन उतार शड़ाव के साथ तो आपको क्या करना है माताल लक्षमी की सेवा पूजा पार्ट करेंगे तो निश्यत रुप से आपको लाब मिलेगा धन राशी वालो एक नंबर आपके लेश लकी रहेगा और लाल रंका धारन करेंगे तो थोड़ा आतविशास बना रहेगा आपको और ये आपके जियों में शुबता लाएगा नेक्स संबर पर हम बात करेंगे मकर राशी वालो की तो मकर राशी वालो स्वास अपका अच्छा है दन सबर्ति के मामले में आपको बहुत अच्छा भी नहीं है बहुत खराब भी नहीं है यानि कि थोड़ा बहुत बैलन्स बना रहेगा आपका परिवार का सुख आपको मिलेगा प्रेम संबन बहुत अच्छे नहीं है वेबसाइब भी बहुत अच्छा नहीं है वेजियों में भी थोड़ी बहुत दिक्कत है बैलंस रहेगा आपका टाइम इस समय, ना बहुत अच्छा, ना बहुत खराब, मगर राशी वालो, और आपको खुद से इसको थोड़ा सा बैलंस बना रहेगा, कैसे पनाएंगे, गुसा नहीं करना है, अनाव शक्तनाव नहीं पालना है, किसे से बहस ना करें, आपका जो र रंग एक रहेगा, मरून या काला रंग आप पहन सकते हैं, या के शुब है, अब हम बात करेंगे, नेक्स राशी, कुम्बराशी के बारे में, तो कुम्बराशी वालो, आपका स्वास्त बढ़िया रहेगा, उत्तम रहेगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, धन संब्रती भ भी आपको थोड़ी दिक्कत आ सकती है, और वेवसाही भी आपका थोड़ा डाउन ही रहेगा, वेवाई जीवन जो है, उसमें भी आपका थोड़ी दिक्कत है, कुल मलागे मैं कहूंगे, कि स्वास्तों बहुत अच्छा है, आप धन संब्रती भी बेच्छी है, लेकिन पर अपने दिन को खुशनमा बनाने के लिए मांसिक, तनाव और जहन जोटो से दूर रहना चाहिए, ज्यादा किसे बोलो मत, क्योंकि जब आपको लगता है कि टाइम आपके अगेंस्ट है, तो शांती रहो, चुप रहो, तो ज्यादा अच्छा रहता है, क्या कर सकते हैं, अपके ले शुब है, देखेए, आपकी राशी भी यही है, कुंब और कुंब राशी कि शिंदीव, आपका लखी नंबर भी है, आट ने कल के आया है, काला रांग, अपके ले शुब रहेगा, और च्या करना है, बगवाण शिंदीव का ध्यान किजिए, ओम शेंचन आपका धन संबत्ती बना रहेगा, पैसा आएगा, जाएगा, काम होती रहेगे, परवार में किसे कलेश हो सकता है, कलहा हो सकती है, उसको आपको ध्यान रखना है, और प्रीम संद आपके बढ़िया रहेंगे, मजबूत रहेंगे, वेवसाय भी आपका अच्छा रहेगा, और प्रीम जीवन भी आपका अच्छा बेहतर रहेगा, सास के लिए आपको क्या करना है, फालतो की जोबे धान नहीं देना है, और फालतो की टेंशन नहीं पालनी है, हाईपर नहीं होना है, गुसान नहीं करना है, आपने मन को जितना, आप ज़्यादा शान्त रह सकते हैं, उ आप क्या कर सकते हैं, माते पे किसर का तिलक लगाईए, इसे लाब होगा, पांच नमबर आपके लिए शुब है, और हारा फिरोजी रंग भी आपके लिए शुब रहेगा, तो अमीद है कि आपको ये वीडियो अच्छा लगाओगा, अच्छा लगाए कि तो लाइक कीजि आपकी राशी फिल, आज का दिन, आप सभी के लिए शुब हो, मंगल में हो, इसी कामना के साथ, मैं अचारे संद्य सक्सना, अब आप से जाद लूंगी, आपका दिन शुब हो, शुक्रिया, धन्यवाद